जनपत बलिया के शहतवार्थानाच्षेत के शमरत पाह गाउं में गुरुवार की राद बाइक सवार बदमाशों ने कोटेदार ललन पांडे की कूली मार कर हत्या कर दी गुली कान कीज़ घटना से छेत्र में दहशत का महौल है वहीं साथ में जा रहे हु नहीं के गाउं शमरत पाह के प्रधान मुकेश चौधरी भागने में सफल रहे पुलिस प्रधान से पूस्ताश कर रही है बतादे कि समरत पाह कोटेदार ललन पांडे प्रधान मुकेश चौधरे के साथ बाइक से महुआरा से पचेव देवी मार्ग जाते वे अपने गाउं जा रहे थे इसी बीच नीले रंकी बाइक सवार बदमाशों ने कारी रोग दी इसके बाद कोटेदार पर हतियार तां दिये जहादे एक प्रधान भाग निकले कोटेदार के सिर्वा पेट में गोली मारी है बाइक सवार अंधेरे का फायदा उठा कर भाग निकले वहीं ललन पांडे को जिलाज पता ले जाया गया चिकित्सकों ने जाज के बाद म्रत घोशित कर दिया इंडे 94.7 लाइफ टीवी के लिए भीम बली सिंग के साथ शुनिर कुमार सिंग की रिपोर्ट हम दोनों लोग गए उनके सस्राल वहां बच्चाय पाइज हुआ हम लोग साड़े साथ बजे करी में हम टाइम नहीं देख लेकि लगवक्स वही टाइम हो रहा था हूँ साड़े साथ यह साथ पैंटी सही सही हो रहा हूँ हम वहां से निकले हम आये और हम गाव जा रहे था पर दुन आदमी इतना में वो 25 दू लोग पीछे से आये हम आगे थे पीछे साए बोले हुआ को पंडी जी थोड़ा रुकी आप से काम है रुके हो उसके बाद हम गाड़ी से उतर गए बाएक एक ही बाएक पर दूनों आदमी थे हम उतर गए उसके बाद वहीं पर खड़ पर दूनों आदमी आदमी थे तीन चार बाएक से पांचे आदमी आदमी आए अचा कैसे हुआ है जमीन का विबाद था तो आप ठाने में इसकी सिकायत आपने दिया था तो पुलिस आपकी क्या मदद किया पहले कि हम लोग को मातने के लिए धंका रहे थे तो इसमें अपने इस्थाने पर शिकायत किया था पुलिस आपकी क्या मदद किया था जब होगा तो देखा जाए को अब